हेलो एवरीवन, मैं क्लिमा और आपका welcome है मेरी किचन Mariamkitchenmariam में। आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल ठेले वाला चाउमीन। जी हाँ, आपने सही सुना, मैं आज ठेले वाला ही चाउमीन बनाने जा रही हूँ जो बहुत ही टेक्सचर वाला है। और ये इसके सारे चाउमीन आप देख सकते हैं, एक एक Chow बिल्कुल खिल के आपको नज़र आ रहा है, बिल्कुल वही मार्केट और वही ठेले वाला। तो चलिए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। तो वीडियो को बिना किसी झंझट के, बिना किसी टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। चाउमीन बनाने के लिए हमने यहाँ पतीले में एक से डेढ़ लीटर के करीब पानी ले लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे नमक एक से दो बड़े चम्मच, और नमक को हम पानी में मिक्स कर लेंगे और इसे हम हाई फ्लेम पे गर्म होने देंगे। तो यहाँ आप जो भी आपके मार्केट में चाउमीन मिलता हो वो आप ले लें। चाउमीन को बहुत ज़्यादा तोड़ कर न डालें, बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे हो जाते हैं तो चाउमीन अच्छी नहीं लगती। चाउमीन को मीडियम फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। तो यहाँ चार मिनट बाद यहाँ मैंने देखा है तो चाउमीन हमारी सेवेंटी परसेंट टेंडर हो चुकी है। तो गैस को हम ऑफ कर देंगे और इसे हम ड्रेन करेंगे। तो चाउमीन को आप अच्छे से ड्रेन कर लें और इसे प्लेट या पंखे के नीचे इसे आप ठंडा होने के लिए रख दें, इसे बहुत ज़्यादा ओवर कुक होने ना दें। गैस ऑन करके गैस में मैंने एक पैन रख दिया है। पैन के गर्म होती है हम इसमें तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल का बहुत ज़्यादा यूज़ हम इसमें नहीं करना है। तो यह मैंने थोड़ा सा लहसुन, दो प्याज और थोड़ा सा ही हरी मिर्च कट कर लिया है। तेल के गर्म होते ही हम इसमें लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे। इसे आधे सेकंड के लिए हम फ्राई करेंगे और साथ में अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। इसे भी हम तीन से चार सेकंड फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमने प्याज और लहसुन हरी मिर्च को फ्राई कर लिया है और अब हमने यहाँ सब्जियों में ले लिया है थोड़ा सा पत्ता गोभी, गाजर और Spring onion का ग्रीन पार्ट और शिमला मिर्च मैंने यहाँ ले लिया है। और तो हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे पत्ता गोभी, साथ में हम डाल देंगे गाजर। सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच विनेगर। विनेगर डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। इसे भी हम थोड़ा सा पका लेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो मीडियम कर देंगे और अब हम इसमें सारे सॉस डाल देंगे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच ही ग्रीन चिली सॉस, एक से डेढ़ बड़े चम्मच टोमेटो केचप, एक चम्मच हम डाल देंगे यहाँ रेड चिली सॉस और इसे हम मिक्स कर लेंगे। सॉस डाल के हम सब्जियों में इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमने इसे मिक्स कर लिया और अब हम इसमें डाल देंगे Chow जो हमने बॉईल करके रखा हुआ था। ये बिल्कुल देख सकते हैं ना, एकदम सारे Chow अलग खिले खिले नज़र आ रहे हैं।
चाउमीन डालने के बाद हम इसे सॉस में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमने इसे इस तरीके से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ हम इसे गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे चाउमीन को सब्जियों और सॉस में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा, यहाँ मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तभी डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। तो यहाँ हम बिल्कुल ठेले स्टाइल बना रहे थे, इसे टॉस करना तो बनता है। तो यहाँ हम इसे थोड़ा सा टॉस कर लेंगे और ये हमारा चाउमीन बन के तैयार है। हम इसे Spring onion से गार्निश करेंगे। तो यहाँ हमारा ठेले वाला veg Chowmein बन के रेडी हो चुका है। बिल्कुल ही कम टाइम में बना है। इसे टोटल बनने में हमें 10 मिनट लगे हैं। और अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ही ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी सा हमारा veg Chowmein रेडी हो चुका है। गर्मा गर्म आप इसे सर्व करें। इसे हम थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं Spring onion से। तो यहाँ हमारा ठेले वाला veg Chowmein बन के रेडी हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं हम एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ।